दोस्तों, मोदी जी के हाथ से पूरी सत्ता जाती हुई दिख रही है। स्मृति ईरानी के बाद अब Godi Media भी मोदी जी को छोड़ राहुल गांधी के गुणगान गाने लगा है। दस साल से जिन मोदी जी के लिए पीआर का काम कर राहुल गांधी की छवि बिगाड़ने का काम टीवी मीडिया कर रही थी, वो टीवी मीडिया आज अचानक मोदी जी के लिए कम और राहुल गांधी के नाम की माला ज्यादा जपने लग गई है। क्या उथल-पुथल हुई है राजनीति के अंदर खाने में, आइए विस्तार से बात करते हैं इस मुद्दे पर। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका The Kantap में, मैं आपके साथ gaiety भाटिया। एक दशमलव छह सात लाख वोटों से हारने के बाद स्मृति ईरानी का पूरब पश्चिम तो बदला ही, साथ में Godi Media भी इस महफिल में शामिल हो गई। sudhirchaudhary तिहाड़ पत्रकार के नाम से भी जाने जाते हैं और क्यों जाने जाते हैं ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। उन्होंने राहुल गांधी की प्रशंसा करते हुए स्टोरी बना डाली, एक पूरी स्टोरी राहुल गांधी की प्रशंसा करते हुए ही बनाई गई है आज, और काफी मुस्कुराहट के साथ राहुल गांधी के ट्विटर पर शेयर की गई वीडियो को उनकी नई रणनीति से वाकिफ करवाया है। पहले आप उनकी कराटे वाली थोड़ी सी झलक देखिए, वीडियो देखिए जो राहुल गांधी ने अपने ट्विटर हैंडल एक्स पर शेयर की थी। sudhirchaudhary, अंजना ओम कश्यप, Rahul कंवल और श्वेता सिंह की प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ टेबल वाली इंटरव्यू तो आपको याद ही होगी दोस्तों, जो कि पीएमओ में ही हुआ था। जब sudhirchaudhary मोदी जी से पूछते हैं कि राहुल ने जो कहा और उसी में मोदी जी बीच में कूदते हुए सवाल कर देते हैं, कौन राहुल, जिसपे चारों गोदी पत्रकार खूब धड़ाके लगाकर हंस रहे थे। लेकिन वही sudhirchaudhary आज राहुल गांधी को ना सिर्फ राहुल गांधी की रणनीति बताते हुए शो कर रहे हैं, बल्कि साथ ही में उनको राहुल भैया कहकर भी संबोधित कर रहे हैं। जी दोस्तों, पूरे शो का नाम ही मोदी चाचा और राहुल भैया था। दोस्तों, किसी ने सही कहा है, राजनीति में दिन पलटते देर नहीं लगती और बिके हुए पत्रकार का ईमान बदलते समय नहीं लगता। जब राहुल गांधी को पप्पू कहने वाली स्मृति ईरानी बीजेपी की नेता होके हार का सामने करने के बाद राहुल गांधी के लिए इतने उच्च शब्दों का प्रयोग कर कह रही रही है मतलब कह सकती है कि राहुल गांधी की पॉलिटिक्स में बदलाव आया है, वो अब अपनी रणनीति में सफल होते हुए दिख रहे हैं। अगर वो कास्ट को लेकर बात करते हैं तो इतने साल की राजनीति में पहली बार वो इंस्ट्रूमेंट बोल रहे हैं। वो अब अगर संसद में टी शर्ट पहनते हैं तो वो जानते हैं कि व्हाइट टी शर्ट से में वहां युवा पीढ़ी को क्या संदेश देना चाहते हैं। हम इस गलतफहमी में ना रहें कि वो कोई भी कदम, वो कदम चाहे आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, उनका कदम भले ही आपको बचकाना लगे, लेकिन अब वो अलग लेवल की राजनीति कर रहे हैं। आप सोचिए, जब स्मृति ईरानी जो गला फाड़ फाड़ के चीख चीख के राहुल गांधी के को पप्पू बोला करती थी, जो इतना खिलाफ में उनको बोला करती थी, तो ये तो बिकी हुई मीडिया ही है, बिन पेंदी का लोटा जैसी, आज इधर तो कल उधर। सुधीर चौधरी ने तो अपने शो का नाम ही मोदी काका और राहुल भैया रख दिया था। उन्होंने अपने वीडियो में ये बोला कि राहुल गांधी, राहुल भैया युवाओं को फिटनेस का लक्ष्य दे रहे हैं क्योंकि वो पहले से ही बहुत फिट हैं, उनका अपना अनूठा तरीका है। मोदी जी अब राहुल गांधी का तरीका बिल्कुल अलग है, लेकिन मंजिल एक है। दोस्तों, सोशल मीडिया पे भी राहुल गांधी के इस वीडियो को टैग करते हुए काफी लोगों ने इस अनोखे घटना को महसूस किया है। किसी ने लिखा कि सुधीर चौधरी का आश्चर्यजनक बदलाव है, अचानक वो राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं। 4 जून 2024 से हवा का रुख ही बदल गया है। तो किसी ने ये लिखा कि wind of change. Sudhir Chaudhary ने राहुल गांधी और युवाओं के बीच उनकी पागल लोकप्रियता पर एक पूरा शो ही कर डाला। ये राहुल भैया विशेष देखें और इसे फैलाएं भी। दोस्तों, राजनीति के गलियारों में हवा का रुख बड़ी तेजी से बदलता है और इस समय खासकर अभी दिख भी रहा है। जहां एक तरफ मोदी जी को उन्हीं के पार्टी के बैठकों में नहीं बुलाया जाता है, हम तो नहीं देख पा रहे हैं, वहीं उन्हीं के पार्टी के दिग्गज नेता जैसे स्मृति ईरानी राहुल गांधी की तारीफों की पुल बांध रही है। Godi Media को ही इंटरव्यू देते हुए राहुल गांधी की रणनीति की बड़ाई कर रही है और Godi Media भी राहुल गांधी के अच्छे तस्वीरों को दुनिया के सामने दिखाता नजर आ रहा है। अब इससे ज्यादा और चौंकाने वाली बात क्या होगी, इससे ज्यादा अंदर खाने की खबरों की नुमाइश क्या होगी, जो खुद आपके सामने मतलब खुद ब खुद आ रही है, खुद ब खुद प्रकट हो रही है। बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों, ये मुद्दा राजनीतिक गलियारों में कितना तूल पकड़ेगा? मोदी चाचा और राहुल भैया के बीच का ये अंतर आने वाले समय में किसको आगे लेकर जाएगा? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही ऐसे खबरों को देखने के लिए The Kantap को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक भी जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं देश दुनिया के तमाम खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए The Kantap. धन्यवाद।